आपका स्वागत है आज शाम तक की खबरों को जाने से पहले एक नजर डालते हैं अब तक की सुर्खियों पर अब अप्रारमिक शेक्षक नियूजन में आ सकती है रुकाबट बटना जोन के लाखो नौकरी पेशा लोगों के लिए जरूरी खबर विहार में ड्राइविंग लाइसेंस बनवाने के लिए आसान हुआ टेस्ट देना कॉंगेस आला कमान सोनिया गांधी ने लालो यादव को मिलाया फोन विहार में थम गया है उप्चुना और प्रचार का शोर तो आई अब जानते हैं खबर विस्तार से ईओव ने जारी किया दारोगा संझे प्रसाद की काली कमाई का ब्योरा बीते दिनों आर्थी कप्रा दिकाई की टीम ने छपडा के डोड़ी गंज के दारोगा संझे प्रसाद के अलग-अलग ठीकानों perto रेड किया था जिसके बाद उसके काले चिठे सामने आ गया है जानकारी के अनुसार की गई कारवाई के दौरान उनके आई से अधिक 24 लाग से ज्यादा की संपती अरजित करने का पता चला है मजबर पूर में उनकी पतनी के नाम पर जमीन और 2,30,000 कैश भी पेरामत किये गया है इसके अलावे उनके बैंक खाते से 7,10,000 के LIC, 11,24,000 का इन्वेस्टमेंट भी सामने आया है वही एक और खुलासा हुआ है जिसके मताबिक साल 2015 में मई महीने से लेकर अक्ट्यूबर 2017 के बीच उनके वेतन से एक रुपए भी निकासी नहीं की गई फिर भी उनका खर्च चलता रहा ऐसे कई सबूतों के सामने आने के बाद EOU ने उनके सभी बैंक खातों को फ्रीज कर दिया है माधिमिक और उच माधिमिक के बाद अब प्रारंबिक शिक्षक के नियोजन में आ सकते हैं रुकावट बिहार में शिक्षक नियोजन को लेकर एक बड़ी खबर सामने आई है माधिमिक और उच माधिमिक शिक्षकों के तीस हजार से ज्यादा पदों पर नियुक्ती की प्रकरिया रुकने के बाद अब प्रारंबिक शिक्षक नियोजन पर भी काले बादल मररा रहे हैं बज़ा चुनाव के दोरान लागु आदर्श आचार सहीता के कारण राज के प्रारंबिक इसकोलों का नियोजन भी रुक सकता है और चुनावी प्रकरिया खत्म होने के बाद ही यह शुरू हो सकता है अगर ऐसा होता है तो 12 दिसंबर के बाद ही प्रारंबिक शिक्षकों की काउंसिलिंग प्रकरिया होगी सिक्षा विभाग जल्द ही इस बात की आधिकारी के गोशना भी कर सकता है आपको बता दे कि च्षटे जरन में प्रारंबिक स्कुलों के 94,000 सिक्षक नियोजन में से 48,000 के करीब पद अभी खाली है जिनके लिए काउंसिलिंग होनी है UPSC में दसवी रैंक लाने वाले समस्तिपूर के सत्यम कुमार का हुआ भवया स्वागत बिहार की दो लालों ने इस बार UPSC के टॉप 10 में जगह बनाई जिसकी खुशी अब भी जाहर की जारी है इसका नजारत अब देखने को मिला जब बीते दिन UPSC परिक्षा में दसवी रैंक लाने वाले समस्तिपूर के दिगरा गाउं के रहने वाले सत्यम कुमार गांधी दिल्ली से दरभंगा एरपोर्ट पहुँचे जहां दरभंगा एरपोर्ट पर उनका भवय स्वागत किया इस दोरान इस्थानीय कोचिंग क्लास की टीम और सत्यम के ननिहाल के सैक्रों लोगों ने उनका स्वागत किया तो वहीं इस दोरान मीरिया से बात करते हुए सत्यम गांधी ने कहा कि दिली जाने से पहले वे इस सपने के साथ गये थे और इसे लगतार मेहनत कर हासिल किया वह उन्होंने कहा कि बच्चपन से गाउं में परवरेश होने के कारण उनका मन गाउं में रमा है। विग्रामीन चेत्रों के विकास करने के साथ ही यहां के बच्चों का मार्ग दर्शन करना चाहते हैं। विग्यापन निकाला था जिसके बाद 2019 में परिक्षा और अगस्त 2020 में रिजल्ट के बाद उसी महीने सफल उमिदवारों को काउंसिलिंग के लिए भी बुलाया गया। लेकिन कमिशन ने नोटिस जारी करके मातर 33 उमिदवार को ही इंटर्व्यू के लिए बुलाया था जब आज के दो सीटों पढ़ने वाले चुनाव के लिए चुनावी शोड आज थम चुका है और अब इंतजार 30 अक्टूबर का है जब तारापूर और कुशेश्वरस्थान के लोग अपने नए विधायक को चुनने की कवायत करेंगे। आपको बता दे कि कोरोना की वजह से इस बार 48 गंटों के जगा 72 गंटे पहले ही चुनावी प्रचाड को खत्म करने का फैस्ट लिया गया है। नियम के अनुसार पहले आवेदकों को गाली चलाते हुए दो बार आठ बनाना परता था जिसमें एक बार भी जमीन पर पैर रखने पर फेल माना जाता था। मगर अब दो बार पैर जमीन पर रखने का मौका दिया जाएगा जिसमें उन्हें फेल नहीं माना जाएगा। यह नया नियम सोंबार से लागू है इसमें 80 फिसिदी तक आवेदकों के पास होने की उमीद है। इसके तहत पटना में कंप्यूटराइजड टेस्टिंग ट्रेक तयार कर लिया गया है जो की खुद ही टेस्ट को डिकॉर्ट कर लेगा। इसके साथ ये बाकी जिलों में भी इन्हें बनाने की यूजना है। राजत के गनेश भारती, कॉंग्रिस के अतिरेक कुमार, लोजपा राम विलास से, अंजु देवी, जाप लोके, योगी चौपाल, सम्ता पार्टी के सचिदादन्द बासवा, निर्दलिय जीवच कुमार हजारी और राम बहादूर आजाद शामिल है। तो दोसरी तरफ तारापूर सीट से, राजत के अरुन कुमार, लोजपा राम विलास के कुमार चंदन, जदियो के राजिव कुमार सी, कॉंग्रिस के राजिस कुमार मिश्र, राष्टे सम्ता पार्टी के उपेंदर सहनी, दप्लूरल्स पार्टी के वशिष्ट नारायन म प्रत्याशियों में अंशुकुमार, दीपक कुमार और शिव गांधी चुनावी मैदान में जोर आज माइस के लिए उतरेंगे। चार मरीज रिकवर भी हैं, जसके बाद अब राज में करोना के एक्टिव मामलो की संख्या 49 हो गई है, वही रिकवरी दर में सुधार होकर गया, अंठार्वे सबलब 66 फीसदी पर पहुँच गया है। लालु प्रसाद यादव से नजदी किया सभी को दिखाने की कोशिस भी कर रहा है। इसमें वे अपने पिता और राज सुप्रियमो लालु प्रसाद यादव से राजनेती का गुर सीक्ति नज़र आ रहा है। तेरसप्रता पियादव ने वीडियो जारी करते हुए लिखा कि आज पिताजी के साथ उनके संगर्स के दिन जेपी आंदोलन पर चर्चा हुई जिसमें पिताजी ने बताया कि किस तरह उन्होंने चात्रक किसानों की आवाज को बुलंद किया था। और उनका कहना है कि आजादी मिलती नहीं है छीनी जाती है। इपी एफो ने इस बारे में खाते में जमा राशी पर आर्ट दिसम्ल पाच फिस्दी ब्याज देने के अलान किया है यानि कि आपकी पी एफ खाते में अगर दस लाक रुपे जमा है तो पच्यासी हजार रुपे तक ब्याज आपको मिल सकता है। वही अगर आपके पी एफ काते में 20 लाक रुपे जमा है तो ब्याज की रकम 1,70,000 रुपे तक जा सकती है। जाब स्प्रिमों पपु यादव ने कहा मेरे नस नस में कॉंग्रेस है बसा। जनादिकार पार्टी के रास्टिय अध्यक्षे पपु यादव का कॉंग्रेस प्रेम उप चुनाव से पहले ही दिख रहा है। कॉंग्रेस के अलकमान से पपु यादव को खास तरजी नहीं मिली लेकिन प्रदेश कॉंग्रेस ने जो पपु यादव से उमीद जिताया था उसे विद्दिल से पूरा कर रहे हैं और दोनों ही सीटों के लिए प्रचार में दिख रहे हैं। इस बाबत बीते दिन कुशिश्वरस्तान में आयुजीत चुनावी रैली में वे अपनी पतनी और पुरू कॉंग्रेसी सांसद रंजीत रंजन की साथ पहुंच गये जहां उन्होंने मतरदाताओं से कॉंग्रेस उमिदवार को वोट देने की अपेल की। इतना ही नहीं पपुयादव ने कुले मंच पढ़ ही या तक कह दिया कि उनके नस नस में कॉंग्रेस बसा है। इस बात से अब साफ लग रहा है कि आने वाले समय में पपुयादव का रुख बदल सकता है। बने कनहया कुमार भी अपने तरीके से वोट मांग रहे हैं। इसे लेकर वे नुकर सभाव के मादियम से चुनाव प्रचार कर रहे हैं और सरकार की जम कर आलोशना की तो वहीं मते दाताओं को उनके अधिकार के बारे में समझा है। इस औरान उन्होंने लोगों को एक वो बोटिंग में महाज 3 दिन बाकी हैं। इससे पहले सभी दल अपने अपने प्रत्याशियों की पक्ष में बोट लाने के लिए वही पुराने चुनावी वायदे करतें। देखे गए जिनने पुरा होने में कई बार अगले चुनाव का समय भी आ जाता है। ऐसे ही एक बात क विपक्षी निता तीजसुयादव ने उठाया और सीम नितीश पर जूट बोलने का आरूप लगाया है। उन्होंने एक 29 सेकंड का वीडियो ट्वीटर पर शियर किया जिसमें वे कुश्रिश्वर स्थान में एक मंस से संबोधित करते हुए बहां के हाई स्कूल के भवन क दिखाते नजर आ रहा है। उन्होंने इस वीडियो के साथ टिपनी करते हुए लिखा कि नितीश कुमार ने कुश्रिश्वर स्थान में सफेद जूट बोला, वो कह रहे थे उन्होंने यहां प्लस टू स्कूल पास किया था, उसकी भी पोल खुली, सभास्तल के बगल का स् कई वर्सों से कागजों में प्लस टू है, लेकिन हाकिकत में आज तक उसमें एक बार भी दसवी के बाद कक्षा नहीं लगी। प्रसाद ने रिवील किया है, समाचार एजिंसी ANI की मताबिक सोनिया गांधी और लालो प्रसाद के बीच बीते दिन ही फोन पर बाद हुई, सुद्र के मताबिक लालो यादव ने सोनिया गांधी को आशवासन दिया है, कि वे रास्टिय अस्तर पर कॉंग्रिस को समर्थन जल्द ही सेकुलर राजनेतिक दलों की एक बैठक भी की जाएगी। उन्होंने यह कारणामा साल 2006 में पाकिस्तान दौरे पर किया था, साल 2007 के T20 विश्व कप के फाइनल मैच में प्लेयर आफ दे मैच रहे इर्फान पथान ने अपने इंटरनेशनल क्रिकेट करियर की शुरुआत साल 2003-2004 आस्ट्रियलिया के दौरे से की थी तो जोले बढ़ते हैं आज के सवाल की हो और आज के सवाल कुछ इस प्रकार है कि आपके अनुसार बिहार के सरकारी दफ्तरों में अधिकारियों का व्यवहार वहाँ आने वाले लोगों की प्रती बहतर रहता है या फिर नहीं? आप अपने जवाब हमें कमेंड सेक्शन में कमेंड करके जरूर बताए और विहार से जुरे खब्रों से अप्रेटे रहने के लिए जुरे रहें विहारी न्यूस के साथ तब तक के लिए नमस्कार